डॉक्टर सस्मित पात्रा जी माने डेप्टी चेर्मन साब कितना समय है मेरे पास आप बुले माने डेप्टी चेर्मन साब आज ये विशेश समय है जब एक एतिहासिक मौके पर ऐसी एक वेपलविक परिवर्तन के और हम जा रहे हैं जो शायद आज से पचास साल सौ साल बाद जब भारत वर्ष देखेगा तो लगेगा कि एक एक एतिहासिक मौका था और इस समय को इस घड़ी को ज़रूर याद रखेगा तमाम स्पीकर्स ने कई विशेय रखे हैं और मेरी पार्टी के तरफ से बीजुजनता दल की तरफ से और हमारे नेता श्री नवीन पटनाईग जी की तरफ से हम तीनों बिल्स का समर्थन करते हैं और हमारे पूर वक्ता हमारी पार्टी से श्री सुजीत कुमार जी और श्रीमती सुलोता देव जी ने कई विशेय रखे हैं मैं उनको फिर उद्रुत नहीं करूंगा बट एक बहुत एहम विशेय माननेवर और मैं सारे सांसदों को एक विशेय आज बताना चाहता हूँ वो क्या है वो सिर्फ ये तीन कानूनों के बारे में नहीं है क्यूं जानते हैं माननेवर मुझे पता नहीं हम में से कितने लोग सुप्रीम कोट के कोट के कोट नंबर वन में जाके वकीलों के बीच में खड़े हुए हो जरूर खड़े हुए होंगे मैं थोड़ा बहुत वकालत भी करता हूँ माननेवर आप लोगों के अशिरवाद से बट कंस्टूशन बेंच जब बैठी थी सेम सेक्स मैरिज पे तब एक इंटर्वीनर के हैथसियत से मुझे वहाँ पर अपना पक्ष रखने के लिए रखा गया था एक बड़ा इंटरेस्टिंग विशे माननेवर मैंने देखा मैंने देखा वहाँ पर कुछ लोगों की जो वहाँ पर एडवोकेट्स थे कुछ एडवोकेट्स की सोच थी कि संसद भले ही कानून बना ले हम यहाँ पर उसको चैलेंज करके उसको स्ट्राइक डाउन कर सकते है संसद क्या उखाड लेगा यह सोच होती है हम जैसे जुडिशियरी से जाके जुडिशियल प्रनाउंस्मेंट्स नहीं करते हैं हम आशा करते हैं कि जैसे हम लेजिसलेट करते हैं पर्लेमेंट में हमारा अधिकार भी कहीं अक्षुन रखा जाए यह बहुत जरूरी है मानिवर वो सेम सेक्स मैरिज केस में मैंने जो पक्ष रखा था और आज सदन के सामने वो रखना चाहता हूँ दो शब्द थे लेजिसलेटिव कॉंपिटेंस अगर आप इतने बड़े एक सामाजिक बदलाव को लाना चाह रहे हैं तो क्या सिर्फ एक पांच जजों की बेंच निरने कर ले और एक सो चालिस करोड की जनता पे उसको दे दिया जाए और कर से हर घर में या हर प्रदेश में और हर जगे सेम सेक्स मैरिज हो सकती है तो मेरा आर्गुमेंट बहुत सपश्ट था इसको सदन को दे दिया जाए जब तक पूरे देश एक सो चालिस करोड की जनता के आवाज से हम सब यहां पर आए है माने वर इसलिए बहुत जरूरी है और वहाँ पर और एक विशे बार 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 आता है और यह मानने मंत्रीगण है और कई बार आपको भी जब ब्रीफ किया जा रहा होगा लॉड इपार्टमेंट से केशवनन भारती केस के बारे में बहुत दुआईयां दी जाती है के केशवनन भारती केस की वज़े से जो बेसिक स्ट्रक्चर है उस बेसिक स्ट्रक्चर पे पार्लिमेंट का कोई अधिकार नहीं है हम लोग कोई लेजिसलेट नहीं कर चाथ सकते हैं मैं उसी बेसिक स्टॉक्चर के बारे में दोशब कहना चाहता हूँ और इस बेसिक स्टॉक्चर जो केशवनन भारती केस से आती है मैं तो धन्यवाद करता हूँ हमारे महामीम मान्यवर वाइस प्रेजडेंट साब को मानिच चेर्मेन राजसबा श्री जगदीब धनकर जी को क्योंकि उनका एक जो वक्तव्य उन्होंने दिया था 83rd All India Presiding Officers Conference में मैं उसको आज उदूत करना चाहता हूँ उन्हें बहुत खुबसूरत बात बताई थी Basic Structure और Parliamentary sovereignty के बारे में और मैं चाहता हूँ कि सदन सुने क्योंकि कई बार होता है हम सांसद हमारे अधिकार को जाते हुए देखते हैं और चुपी साधे खड़े रहते हैं Judiciary हमारे Legislations को NJAC को बिगार देती है उसको हटा देती है और उसके बाद 16 राज ये उसको अप्रूफ करने के बाद भी NJAC में आज भी हम चुपी साधे खड़े हैं ये कहीं ना कहीं हमारे चुपी साधने की आदत हमारे विवस्था को कहीं ना कहीं कमजोर कर रहा है हम सांसद हैं हमारा अधिकार बनता है हमारे 140 क्रोड जनता के लिए लॉस बनाना, आइन बनाना, लेजिसलेट करना बट आज लेजिसलेशन जुडिशियरी करती है और हम लोग लेजिसलेशन भेज के कहते हैं क्या? अरे ये कोर्ट में पेंडिंग है अरे कोर्ट में पेंडिंग है तो कोर्ट अपना काम करेगी हम अपना काम करेंगे अगर जुडिशियरी के भरो से पार्लमेंट रहेगा क्या? ये एक सवाल है और इस पर चर्चा होनी चाहिए तो मानने उपराश्ट पती जी ने जब 83rd All India Presiding Officers Conference में Basic Structure के बारे में और Separation of Powers Legislature, Executive और Judiciary के मापदंडों पे एक बहुत खुबसूरा विशेब बोली थी मैं उसको आपके सामने रखना चाहता हूँ I quote Democracy sustains and blossoms when the legislature the judiciary and the executive act in tandem and togetherness to fructify constitutional institutional goals and realize aspirations of the people Judiciary cannot legislate in as much legislature cannot script a judicial verdict जैसे एक judiciary legislate नहीं कर सकता हम भी एक judicial प्रनाउंस्मेंट नहीं दे सकते तो यह जो बार बार दुआई दी जाती है केशवनन्द भारती प्री केशवनन्द पोस्ट केशवनन्द basic structure आप लोग इन विशो पर आप legislate नहीं कर सकते आपके अधिकार के दाइरे में है ये सदन भले ही राजे सबा और लोकसबा दोनों ही सदनों के पार संपुन्द अधिकार है legislate करने के लिए ये सपश्टा ते रहनी चाहिए कई बार मैं सुनता हूं सदन में हम बहुत laws बना रहे हैं बहुत कानून बना रहे हैं बट जब कानून बनाते हैं कुछ सदे से कहते हैं कोई भी party के हो कहते हैं सर ये जो है ये judiciary में लंबित है ये जो है ये contempt of court हो जाएगा अरे सदन can the parliament ever stand in contempt of court can the court give us right and directives ये भै कैसा है हम अपने अधिकारों को छोड़ रहे हैं इसलिए वो अधिकार वहां जा रहे हैं तो मानिवर की कई सारे कानून हम बनाते हैं और विशेशकर आज के इस दिन में मैं आपके माध्यम से सरकार से भी कहना चाहता हूं मजबूत बनिये ये सदन ये सांसदों का सदन ये एक सो चालीस करोर जनता की आवाज है वो आवाज का फैसला पांच जजज बैटके Constitution Bench में नहीं दे कर सकते वो शायद अपने जजजमेंट्स दे सकते हैं बट हम अगर हमारे powers के बारे में इतनी आराम से हम छोड़ना शुरू करेंगे और हमारे powers जाते रहेंगे आप मंतराल में बैटके जो कल नियम बनाएंगे कल वो स्ट्राइक डाउन हो जाएगा जुडिशियरी में कितनी बार दोडेंगे इसलिए मानिवर मेरा समय समाप्त हो रहा है मैं ज़्यादा वक्त नहीं लोगा यही कहना चाहता हूँ मैं सदन से आगरे करना चाहता हूँ there is a separation of powers given between the legislative, executive, judiciary तीनों अंग है और तीनों अंगों के बराबर बराबर है और सर्वोच है constitution समविधान तो इसलिए हम अपने आप को जब हम अपने कानून बना रहे हैं ये तीन बड़े कानून बन रहे हैं कल में इसे कही जाके चैलेंज होंगे कोर्ट में हम अपने अधिकार ये समझे that we as a parliament are sovereign we have a sovereignty we have a duty to 140 crore people of this country बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय जा Thank you Dr. Sasmit